हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो आज हम एक बहुत ही खूबसूरत Neck design बनाएंगे जिसे हम cutwork के साथ रेडी करेंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए क्विकली हम अपना नेक कट करेंगे। तो नेक कट करने के लिए मैंने बुकरम को ऐसे डबल फोल्ड करके रखा हुआ है। अब हम इस पर अपने नेक की मार्किंग करेंगे। तो सबसे पहले हम नेक की चौड़ाई को मार्क करेंगे। तो चौड़ाई मैं यहाँ पे पाँच इंच ले रही हूँ, यानी कि टोटल नेक की चौड़ाई हमारे पास दस इंच आ जाएगी। तो पाँच इंच को हम ऐसे ही सीधा सीधा मार्क कर लेंगे। तो अब हम नेक की गहराई को मार्क करेंगे। तो गहराई मैं ऐसे सीधे में ले रही हूँ। सीधे में मैं लगभग नेक की गहराई सात इंच ले रही हूँ। सात इंच को हम ऐसे ही सीधा सीधा मार्क कर लेंगे। तो अब हमें इसी के अंदर अपना नेक ड्रॉ करना है। तो मैं यहाँ पे राउंड नेक ड्रॉ कर रही हूँ। आप पहले धीरे धीरे मार्क करके देखिए, जो भी मार्किंग आपकी बिल्कुल परफेक्ट आ जाए आप उसको डार्क कर लीजिए। तो ऐसे मेरे राउंड नेक की मार्किंग हो चुकी है। अब हमने बाहर से एक्स्ट्रा बुकरम को भी ड्रॉ कर लेना है, लगभग पौना पौना इंच। तो ये एक तरह का डबल Neck design है। तो बड़ा वाला नेक हमारा ऐसे ड्रॉ हो चुका है। अब हमने इसके अंदर एक छोटा वाला नेक ड्रॉ करना है जिसके ऊपर हम cutwork ड्रॉ करेंगे। तो वो इसी वाली मार्किंग के ऊपर रख के हम छोटे वाले नेक को ड्रॉ करेंगे। इस तरीके से इंची टेप को रखेंगे और आधा आधा इंच ऐसे ड्रॉ कर लेंगे हम। तो अब हम इस वाली मार्किंग को मिला देते हैं। तो अब हमें इसके ऊपर रख के ही ना अपने cutwork को ड्रॉ करना है। तो अब हमें नेक के ये वाली मार्किंग के ऊपर रख के cutwork ड्रॉ करना है। तो cutwork ड्रॉ करने के लिए मैंने ये स्केल लिया है जिसके ऊपर वाली साइड पे ना ये राउंड मार्क है। आप कोई भी क्वाइन या टेप का रोल ले सकते हो जिसमें ये राउंड शेप हो। तो इस स्केल पे ना मैंने यहाँ राउंड के आधे में एक मार्क कर लिया है, बस मुझे इतना ही cutwork दिखाना है। तो अब हम इस वाली लाइन को ना इस वाली मार्किंग के ऊपर रखेंगे ऐसे और अपना cutwork ड्रॉ कर लेंगे। तो ये जो cutwork है ना हमें सेंटर से मार्क करना शुरू करना होता है ताकि सेंटर में आके कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो अब हम इसको ऐसे सेंटर में रखेंगे, स्केल को बीच में रखेंगे इस तरीके से। आधे स्केल को हम ऐसे रखेंगे ताकि एक cutwork हमारा सेंटर में आए, आधा उस तरफ चला जाएगा, आधा इस तरफ आ जाएगा। तो अब स्केल को बिल्कुल साथ साथ रखेंगे और अपने पूरे नेक पे cutwork ड्रॉ कर लेंगे। तो ऐसे हमारा ये cutwork भी ड्रॉ हो चुका है। अब हम इसे अपनी मार्किंग के साथ साथ कट कर लेंगे। तो सबसे पहले हम ये बड़े वाले नेक को कट करेंगे। तो ये हमारा बड़ा वाला नेक कट हो गया है। अब हमने cutwork को बिल्कुल अपनी मार्किंग के साथ साथ कट कर लेना है।
तो ऐसे हमारे ये दोनों नेक कट हो गए हैं। ये बड़ा वाला नेक आ जाएगा हमारा और इसके बीच में ये cutwork वाला नेक ऐसे आ जाएगा। अब हमने इन दोनों नेक को ना एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लेना है। तो ये जो बड़ा वाला नेक है ना, इसको मैंने ऐसे एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लिया है और इसको साइड से फोल्ड करते हुए ना यहाँ पे सिलाई भी लगा दी है। अब हम इसे अपनी कुर्ती पे रख के पलटेंगे। तो ये मेरी कुर्ती है, कुर्ती की हम ऐसे सीधी साइड लेंगे और नेक को इसके ऊपर ना हम ऐसे उल्टा करके रखेंगे, बिल्कुल सेंटर में रखेंगे। सबसे पहले सेंटर में एक रफ स्टिच लगाएंगे, उसके बाद बिल्कुल बुकरम के किनारे किनारे सिलाई। तो ऐसे बुकरम के किनारे किनारे हमने सिलाई लगा दी है। अब हम ये बीच वाले फैब्रिक को कट कर देंगे अपनी सिलाई के साथ लगभग एक एक पैर का मार्जिन लेते हुए। तो अब हम यहाँ पे छोटे छोटे कट्स भी लगा लेंगे। तो कट्स भी हमारे लग चुके हैं। अब हम नेक को पलट लेते हैं अंदर की तरफ। तो इसको पलटते हुए ना हम यहाँ पे रफ स्टिच कर लेंगे तुरपाई के लिए यहाँ पे। तो ऐसे बड़ा वाला नेक हमारा रेडी हो गया है। अब हमने इसके बीच वाले cutwork को रेडी करना है। तो ऐसे मैंने cutwork वाले नेक को भी एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लिया है। ये फैब्रिक मैंने अपनी कुर्ती में से कंट्रास्टेड ग्रीन कलर का लिया है। आप भी इसी तरीके से अपनी कुर्ती में से कंट्रास्टेड कोई भी फैब्रिक ले सकते हो। तो बिल्कुल इसके जितना ही मैंने एक और फैब्रिक लिया है, इसके जितना ही चौड़ा और इसके जितना ही लंबा। इस फैब्रिक को ऐसे सीधा करके रखेंगे और ये पैटर्न वाले फैब्रिक को इसके ऊपर हम ऐसे उल्टा करके रखेंगे। दोनों को बिल्कुल बराबर रखेंगे। साइड से ना आपने लगभग एक एक इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक लेना है। और अब हम अपने cutwork के बिल्कुल किनारे किनारे पे सिलाई लगा देंगे। तो बुकरम के किनारे किनारे सिलाई लगाने से पहले हम यहाँ पे एक रफ स्टिच लगा लेंगे। तो ऐसे हमने cutwork के किनारे किनारे सिलाई लगा ली है। अब हम ये बीच वाले फैब्रिक को कट कर देंगे अपनी सिलाई के साथ लगभग एक एक पैर का मार्जिन लेते हुए।
तो बीच वाले फैब्रिक को हमने कट कर दिया है। अब हम यहाँ पे ना एक एक कट लगा लेंगे। ये कट आपकी सिलाई तक लगे, लेकिन ये ध्यान में रखें आपकी सिलाई ना कटे। तो कट्स भी हमारे लग चुके हैं। अब हम cutwork को पलट लेते हैं। तो ऐसे हम cutwork को बाहर की तरफ पलट लेंगे। तो cutwork को हमने ऐसे पलट लिया है। अब हम इसे प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लेंगे। तो ये देखिए मैंने cutwork वाले नेक को प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लिया है और जो बुकरम थी ना मैंने उसके किनारे किनारे पे ये वाला मार्क कर लिया है। और अब हम इसी वाली मार्किंग के ऊपर रख के ना अपने बड़े वाले नेक को जो हमने कुर्ती पे रेडी किया था उसको स्टिच करेंगे। इस तरीके से रखेंगे, ऐसे सेट करके रखेंगे और यहाँ पे किनारी की सिलाई के साथ हम cutwork को बड़े वाले नेक के साथ स्टिच कर देंगे। तो यहाँ पे हमने किनारे की सिलाई भी लगा दी है और देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ये cutwork हमारी कुर्ती के ऊपर और कितना खूबसूरत हमारा ये डिज़ाइन नेक का रेडी हुआ है। तो आप भी ये वाला डिज़ाइन ज़रूर ट्राई करें। तो अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन और मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और वीडियो के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.